नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर परीक्षा दिसंबर में। जैक बोर्ड की मैट्रिक इंटर 2022 के पहले चरण की परीक्षा दिसंबर में ली जा सकती है। बता दें, परीक्षा फॉर्म जमा करने की प्रक्रिया अक्टूबर अंत या नवंबर के प्रथम सप्ताह में शुरू होगी। दुर्गा पूजा के बाद झारखंड एकेडमिक काउंसिल द्वारा इसकी तैयारी शुरू की जाएगी। बता दें, पहले परीक्षा नवंबर में लेने की तैयारी थी। दूसरे चरण की परीक्षा अगले वर्ष मार्च अप्रैल में ली जाएगी। दो चरणों की परीक्षा में 40-40 अंक की परीक्षा ली जाएगी। पहले चरण की परीक्षा ओएमआर सीट पर होगी। वहीं आंतरिक मूल्यांकन व प्रायोगिक परीक्षा एक ही चरण में ली जाएगी। झारखंड में एक बार फिर मौसम का मिजाज बदलेगा। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो अगले दो से तीन दिनों में मानसून की हवा वापस हो जाएगी। इस दौरान राज्य में बारिश हो सकती है। तेरह से सोलह अक्टूबर तक राज्य के कई इलाकों में बारिश की संभावना है। इसके बाद ठंड की शुरुआत हो जाएगी। आज से अनिश्चितकालीन हड़ताल पर रहेंगे राज्य भर के एनएचएम कर्मी। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन झारखंड के स्टेट प्रोग्राम मैनेजर ज्वाला प्रसाद की संविदा समाप्त किए जाने के विरोध में आरसीएच कैंपस स्थित एनएचएम मुख्यालय के सभी संविदा कर्मी सोमवार को दफ्तर खोलने के साथ ही काम छोड़कर बाहर निकल गए। बता दें, कर्मियों ने बैठक की और निर्णय लिया कि मंगलवार से राज्य भर में कार्यरत एनएचएम के सभी कर्मचारी जब तक ज्वाला प्रसाद की बर्खास्तगी वापस नहीं होती है अनिश्चितकालीन हड़ताल पर रहेंगे। कुरियर सेवा पंद्रह तक बंद रहेगी। दुर्गा पूजा पर कुरियर सेवा तेरह से पंद्रह अक्टूबर तक बंद रहेगी। बता दें, झारखंड कुरियर एसोसिएशन ने सोमवार को बैठक कर यह निर्णय लिया है। एसोसिएशन के अध्यक्ष प्रेम मित्तल ने बताया कि 12 अक्टूबर से ही सेवा बाधित हो जाएगी। मंगलवार को कुरियर कार्यालय खुलेंगे, डिलीवरी होगी, लेकिन डिस्पैच आंशिक होगा। 16 अक्टूबर से सेवा सामान्य हो जाएगी। आज से मजिस्ट्रेट के साथ 2000 पुलिस रहेंगे तैनात। रांची के पूजा पंडालों के पट खुलते ही शहर के पूजा पंडालों में भीड़ उमड़ने लगी है। बता दें, शहर के हर इलाके में भीड़ है और दूर दराज के लोग भी शहर आ रहे हैं। ऐसे में विधि व्यवस्था बनाए रखने के जिला प्रशासन ने भी कदम उठाया है। बता दें, मंगलवार से पूरे रांची में 250 से अधिक मजिस्ट्रेट और 2000 से अधिक पुलिसकर्मी शहर की सुरक्षा में लगेंगे। इसके अलावा बाइक से भी पुलिस गश्त करेगी। बता दें, शहर में गश्ती के लिए चौवालीस टीमों का गठन किया गया है। सहायक पुलिसकर्मियों को लेकर राज्यपाल से मिला भाजपा का प्रतिनिधिमंडल। भाजपा का प्रतिनिधिमंडल सोमवार को राज्यपाल रमेश बैस से मिलकर सहायक पुलिसकर्मियों की मांगों पर हस्तक्षेप करने का अनुरोध किया है। प्रदेश भाजपा अध्यक्ष और सांसद दीपक प्रकाश के नेतृत्व में पाँच सदस्यीय प्रतिनिधिमंडल शाम में राजभवन पहुंचा। यहां राज्यपाल से मिलकर ज्ञापन सौंपा और सहायक पुलिसकर्मियों की समस्याओं पर राज्य सरकार को निर्देशित करने का अनुरोध किया। बता दें, प्रतिनिधिमंडल में प्रदेश अध्यक्ष दीपक प्रकाश के साथ नेता विधायक दल एवं पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी, प्रदेश महामंत्री आदित्य साहू शामिल थे। मोबाइल वैन से एक लाख से अधिक लोगों को टीका लगाने वाला रांची राज्य का पहला जिला है। कोरोना से बचाव के लिए रांची जिले में मोबाइल वैन से एक लाख से अधिक लोगों को टीका लगाया गया है। इसके साथ ही मोबाइल वैन से टीका लगाने में पूरे राज्य में रांची पहला जिला बना है। बता दें 28 मई से रांची में मोबाइल वैन से टीकाकरण की शुरुआत की गई थी। सोमवार को आंकड़ा एक लाख से अधिक हो गया है। बता दें जिले में दो वैन से टीकाकरण की शुरुआत की गई थी। वर्तमान में ग्यारह मोबाइल वैन से जिले के अलग अलग स्थानों पर टीका दिया जा रहा है। पारा शिक्षकों के मामले पर सीएम से बात करेंगे शिक्षा मंत्री। पारा शिक्षकों के नियमितीकरण और वेतनमान को लेकर शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन से बात करेंगे। शिक्षा मंत्री ने यह आश्वासन सोमवार को पारा शिक्षकों को दिया है। बता दें एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा का शिष्टमंडल सोमवार को शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो के बुलावे पर उनसे मिलने उनके आवास पहुंचा था। शिक्षा मंत्री ने शिष्टमंडल को बताया कि मुख्यमंत्री के राज्य से बाहर होने के कारण निर्णय नहीं कर पा रहे हैं। मुख्यमंत्री राज्य में रहते तो पारा शिक्षकों से चर्चा के बाद तुरंत ही नियमावली को फाइनल कर आगे की प्रक्रिया में भेज देते। मुख्यमंत्री के लौटते ही उनसे बात कर मोर्चा के शिष्टमंडल को बुलाया जाएगा। शिक्षा मंत्री ने स्पष्ट किया कि नियमावली को विधि वित्त कार्मिक में देर नहीं होने देंगे और जल्द ही नियमावली को कैबिनेट से पारित कराया जाएगा। बाबा बैद्यनाथ मंदिर का पूर्वी व पश्चिमी द्वार भी खुला। आश्विन मास शुक्ल पक्ष पंचमी तिथि के अवसर पर बाबा बैद्यनाथ मंदिर के बंद पड़े दो और प्रमुख द्वार आम श्रद्धालुओं के लिए खोल दिया गया है। बाबा मंदिर पूर्वी व पश्चिमी द्वार खोल दिए जाने के बाद श्रद्धालुओं से लेकर आम लोगों तक ने राहत की सांस ली है। बता दें अब श्रद्धालुओं को बाबा बैद्यनाथ मंदिर प्रवेश करने के लिए किसी विशेष द्वार तक नहीं पहुंचना होगा। श्रद्धालु चार में से किसी भी द्वार से बाबा मंदिर प्रवेश करने से लेकर निकल सकेंगे। बताते चले कि कोविड नाइन्टीन को लेकर बाबा मंदिर आम श्रद्धालुओं के लिए बंद कर दिए जाने के बाद सभी द्वारों को बंद कर वहां पुलिस अधिकारी व बलों की प्रतिनियुक्ति भी कर दी गई थी। झारखंड में कोरोना के तेरह नए मरीज मिले हैं, जो रांची से ग्यारह, धनबाद से एक, पश्चिमी सिंहभूम से एक शामिल हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ तेरह है। भारत में तेरह हजार एक सौ तिरासी नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख सात हजार नौ सौ सैंतीस है। जैक में खाली पद न भरने से रुका छात्रों के रजिस्ट्रेशन का काम। झारखंड के हजारों छात्र इन दिनों पसोपेश में हैं। उनकी वजह झारखंड एकेडमिक काउंसिल के अध्यक्ष का पद रिक्त होना है। बता दें अध्यक्ष की अनुपस्थिति में नौवीं और ग्यारहवीं की कक्षा के छात्रों का रजिस्ट्रेशन अभी तक शुरू नहीं हो सका है। बता दें कि हर साल अक्टूबर महीने की शुरुआत में पंजीकरण की प्रक्रिया शुरू हो जाती थी। अध्यक्ष के साथ ही जैक के उपाध्यक्ष पद भी खाली है। दोनों के रिटायर होने के बाद इन पदों को जल्द ही भरने की बात कही गई थी, लेकिन अभी तक यह संभव नहीं हो सका है। इसका खमियाना छात्र छात्राओं को भुगतना पड़ रहा है।
रांची के हरमू में बेकाबू नैनो कार ने पाँच लोगों को कुचला। सोमवार की रात आठ बजकर पंद्रह मिनट के करीब पुरानी रांची कुम्हार टोली चौक पर बेकाबू नैनो कार ने तीन महिलाओं और दो पुरुषों को अपनी चपेट में ले लिया। इनमें दो महिलाएँ सब्जी बेचने वाली और एक अन्य महिला सब्जी खरीदने पहुँची थी, जबकि दोनों पुरुष भी वहाँ पर मौजूद थे। घटने के बाद गंभीर रूप से घायल सब्जी विक्रेता महिला सीता टोप्पो को रिम्स ले जाया गया, जहाँ उनकी स्थिति गंभीर बताई जाती है। हिमाचल में फंसे 16 श्रमिक जल्द आएँगे झारखंड वापस। झारखंड सरकार ने हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिला स्थित लंबर क्षेत्र में झारखंड के मजदूरों के साथ मारपीट की घटना पर संज्ञान लिया है। सीएम हेमंत सोरेन के निर्देश पर श्रम विभाग के राज्य वापसी नियंत्रण कक्ष के पदाधिकारियों ने किन्नौर के लंबर में स्थित नोरवेन कंपनी के मालिक धर्मेंद्र राठी से बातचीत की। वहीं राज्य के मजदूरों के साथ मारपीट की घटना को दुर्भाग्यपूर्ण बताते हुए राज्य प्रवासी नियंत्रण कक्ष ने मजदूरों को राहत पहुँचाने के लिए कंपनी से कहा है। बता दें कि नोरवेन वही कंपनी है जिसमें झारखंड के मजदूर काम करने गए थे। रांची, गुमला व सिमडेगा में नए सिरे से हो सकता है जमीन का सर्वे। झारखंड की राजधानी रांची समेत गुमला और सिमडेगा जिले में करीब 46 साल से जमीन का सर्वे चल रहा है। बता दें, रांची में वर्ष 1975 से सर्वे शुरू कराया गया था, लेकिन रिपोर्ट अब तक फाइनल नहीं हुई है। वहीं इसके सर्वे के औचित्य पर भी सवाल उठने लगा है। सर्वे पर भूमि रिकॉर्ड प्रकाशित नहीं करने की बात हो रही है। बता दें, इसे लेकर एक अक्टूबर को राज्य पदाधिकारियों ने मैराथन चर्चा की। इस दौरान राजस्व निबंधन एवं भूमि सुधार विभाग के अपर मुख्य सचिव एल ख्यागले भी मौजूद थे। इस पर राजस्व पदाधिकारियों ने कहा कि छियालीस साल पहले किए गए सर्वे की तुलना आज की स्थिति से कराई जाए तो काफ़ी अंतर पाए जाएँगे। ऐसे में इस सर्वे का कोई मतलब नहीं रह गया, इसलिए अब नए सिरे से सर्वे कराने की जरूरत है। बोकारो में दुर्गा पूजा गाइडलाइन का उल्लंघन। बोकारो में सरकारी गाइडलाइन का लगातार उल्लंघन हो रहा है। इसी को लेकर चास अनुमंडल पदाधिकारी दिलीप प्रताप सिंह शेखावत ने सेक्टर चार स्थित मिलन मंडप में डांडिया और गरबा होने की सूचना पर छापा मारा। छापेमारी के दौरान मंडप में काफ़ी संख्या में महिलाएँ डांडिया और गरबा करती हुई पाई गई। इसके बाद चास अनुमंडल पदाधिकारी ने मंडप को सील कर दिया। सील करने के बाद मंडप के संचालक को हिरासत में लिया गया। मिलन मंडप के संचालक को सेक्टर चार थाना में बॉन्ड बनाकर छोड़ दिया गया है। रिम्स के डॉक्टरों की जासूसी करेगी गुप्तचर। रांची के रिम्स अस्पताल में अब ऐसे मरीजों को पाँच लाख तक की इलाज की सुविधा मिलेगी जिनके पास कोई सरकारी सहायता नहीं होगी और जो किसी भी सरकारी योजना का लाभ नहीं उठा रहे होंगे।
इसमें कुल 22 प्रस्ताव पर चर्चा की जाएगी। बावनवीं बैठक में रिम्स के चिकित्सकों के निजी प्रैक्टिस पर रोक लगाने के लिए आईजीआईएमएस पटना की तर्ज पर डिटेक्टिव एजेंसी के चयन पर भी मुहर लगाने की संभावना है। बता दें, असमर्थ मरीजों को पाँच लाख रुपए तक का इलाज में मदद करने पर भी सहमति बनेगी। इस प्रस्ताव को खुद स्वास्थ्य मंत्री ने जीबी की बैठक में शामिल करवाया है। साथ ही कई अन्य महत्वपूर्ण एजेंडों पर निर्णय होगा। वित्त मंत्री बोले, महंगी बिजली खरीद कर भी देंगे आपूर्ति। झारखंड में निर्बाध आपूर्ति में महंगी बिजली बाधा नहीं बनेगी। बता दें, वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने सूबे में निर्बाध बिजली सुनिश्चित करने का निर्देश दिया है। उन्होंने ऊर्जा विभाग के अधिकारियों से कहा है कि वे राज्य में लोड शेडिंग की नौबत नहीं आने दें। इसके लिए चाहे जिस दर पर इंडियन एनर्जी एक्सचेंज से बिजली खरीदनी पड़े खरीदे। त्यौहार को ध्यान में रखते हुए निर्बाध बिजली आपूर्ति राज्य के हर क्षेत्र में सुनिश्चित की जाए। उन्होंने कहा कि सरकार के लिए सप्लाई महत्वपूर्ण है, प्राइस नहीं। सिविल कोर्ट पूजा अवकाश 11 नवंबर तक। सिविल कोर्ट में दुर्गा पूजा, दीपावली, कोजागरा, चेहलुम, काली पूजा, चित्रगुप्त पूजा एवं छठ पूजा को लेकर वार्षिक अवकाश घोषित हो गया है। वार्षिक अवकाश के बाद छठ के दूसरे दिन 12 नवंबर को कोर्ट सामान्य रूप से खुलेगा। न्यायायुक्त के हस्ताक्षर के बाद निबंधक ने वेकेशन कोर्ट के पीठासीन पदाधिकारियों की सूची जारी कर दी है। 11 अक्टूबर नियमित कोर्ट का अंतिम दिन रहा। वहीं 12 अक्टूबर से 11 नवंबर तक अवकाश के दौरान आपराधिक मामलों की सुनवाई आंशिक रूप से जारी रहेगी। जे टेट परीक्षा नियमावली में होगा बदलाव। राज्य में कॉमर्स संकाय से स्नातक करने वाले विद्यार्थी भी अब मध्य विद्यालय कक्षा छः से आठ में शिक्षक बन सकेंगे। बता दें, राज्य में फिलहाल मध्य विद्यालयों में कला, विज्ञान एवं मानविकी संकाय के विद्यार्थी की ही नियुक्ति होती थी। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इसके लिए झारखंड शिक्षक पात्रता परीक्षा नियमावली में बदलाव करेगा। नियमावली में संशोधन का प्रस्ताव तैयार किया गया है। संशोधन का प्रस्ताव शिक्षा मंत्री को भेजा गया है। शिक्षा के अधिकार अधिनियम के तहत मध्य विद्यालय में तीन संकाय प्रशिक्षित शिक्षकों की नियुक्ति होनी है। मुख्यमंत्री पशुधन स्कीम की राशि होगी वसूली। मुख्यमंत्री पशुधन स्कीम के तहत कुछ लाभुकों के खाते में पैसे भेज दिए गए हैं, लेकिन वे इन पैसों से पशु पक्षी खरीदने में रुचि नहीं दिखा रहे हैं। इससे स्कीम पर असर पड़ रहा है। ऐसे लोगों को चिन्हित कर राशि वसूलने की प्रक्रिया शुरू करने का आदेश पशुपालन सह गव्य निदेशक ने दिया है। इसमें शामिल दोषी पदाधिकारियों को भी चिन्हित करने का आदेश दिया गया है।
झारखंड में कोरोना संक्रमण में कमी होने लगी है, लेकिन अब पोस्ट कोविड मरीजों की संख्या बढ़ रही है। बता दें, अस्पतालों में अधिकतर मरीजों की जो संख्या है उसमें पोस्ट कोविड के मरीजों की संख्या अधिक है। रिम्स सदर अस्पताल सहित निजी अस्पतालों में भी कोविड के साइड इफेक्ट के मरीजों की संख्या अधिक है। ऐसे मरीजों में जोड़ों में दर्द, आंखों में कमजोर रोशनी, सिर दर्द, भूलने की बीमारी से लेकर बुखार व कमजोरी तक की समस्या सामने आ रही है। धन्यवाद।